हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो आज ट्यूसडे है तो Hanuman baba के हम मैसेज लेते हैं। Hanuman baba हमें क्या मैसेज देना चाहते हैं, हम उनकी तरफ से मैसेज लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर मैंने एक आर्ट आज पहले से शफल कर चुकी हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं बता देती हूँ आपको, इसमें से एक कार्ड चूज़ करना है, फिर उसमें से आपके, आपके मैसेज मिलेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पर बता देती हूँ कार्ड्स के बारे में। और फ्रेंड्स, ये टाइमलेस रीडिंग होगी, आप इसको कभी भी देख सकते हो, आपको फाइनली मैसेज मिलेंगे ही मिलेंगे वहाँ से, ठीक है। और आप अपनी सिचुएशन, जैसे रीडिंग बैठती आपकी सिचुएशन बैठती उसके अकॉर्डिंग आप मैसेज लें, ठीक है। अगर प्लीज़ रीडिंग रेजोनेट होती है, आपसे बिल्कुल मैच होती है, तो मुझे लाइक करना एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। और जिसने सब्सक्राइब कर दिया उसे लिए थैंक यू, जिसने नहीं किया प्लीज़ वो सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। तो मैं आपको कार्ड्स के बारे में बताती हूँ। ये है फर्स्ट कार्ड, ये है सेकंड कार्ड्स, और ये है थर्ड कार्ड, और ये है फोर्थ कार्ड। हम इन्हीं को अपनी पाइल बनाएंगे। पाइल फर्स्ट ये है, मैं आपको बता देती हूँ कार्ड्स इधर से। इनर वर्क का है ये, ब्रिड्स का। आपको ये कार्ड्स अच्छा लग रहा है तो आप इसको चूज़ कर सकते हो, ठीक है। इसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हो तो आप इसमें से आपको मतलब जो भी अच्छा लग रहा है कार्ड्स उसको सिलेक्ट करना है। और टाइम मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर देती हूँ, तो आप वहाँ से देख के अपनी रीडिंग को देख सकते हो। आपको पूरी रीडिंग नहीं देखनी है तो, ठीक है। सेकेंड कार्ड से है आपका आर्कएंजल माइकल, ठीक है। आपको ये कार्ड अच्छा लग रहा है तो आप इसकी रीडिंग देख सकते हो, ताकि मतलब आपकी एनर्जी उसी कार्ड पर जाएगी, ठीक है, और उसी से आपको मैसेज मिलेंगे, ठीक है। ट्रस्टिंग हेवन का है ये आर्कएंजल माइकल, ये एंजल होते हैं हमारे, आ, जितने भी एंजल्स होते हैं ये मतलब उनमें उन ये बिल्कुल उनसे बहुत ऊपर होते हैं। ये आर्कएंजल माइकल फरिश्ते होते हैं ये हमारे, ठीक है। थर्ड कार्ड है ये वाला, अगर आप इससे कनेक्ट हो रहे हो तो आप इसकी रीडिंग देख सकते हो, ठीक है। फिजिक्स इनसाइट, ठीक है, ये इंट्यूशन का है, ये हमारे स्पिरिट होते हैं, अ, हमारे पूर्वज होते हैं ये, तो आप ये इससे कनेक्ट हो रहे हो तो आप इससे मैसेज देख सकते हो। थर्ड कार्ड है कॉस्मिक एनर्जी, ठीक है, हॉर्स कॉस्मिक एनर्जी, अगर आप इससे कनेक्ट हो रहे हो तो आप इसकी रीडिंग देख सकते हो, इससे आप अपने मैसेज ले सकते हो, ठीक है। और आई होप आपने अभी तक सिलेक्ट कर लिया होगा कि आपको कौन सा कार्ड ज़्यादा कनेक्ट हो रहा है, कौन सा एक बार बार निगाह जिस कार्ड्स पे भी जा रही है उससे आपके मैसेज मिलेंगे कि फाइनली Hanuman baba आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और कार्ड मैंने आज पहले ही बता दिया, मैंने पहले ही सफल कर सक कर चुकी हूँ कार्ड्स को, और मैं इसकी रीडिंग अभी स्टार्ट करती हूँ कि आपके लिए क्या मैसेज निकल के आते हैं, ठीक है। इनको हम साइड में कर देते हैं।
फ्रेंड्स थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है कि पेशेंस पाइल फर्स्ट के लिए पेशेंस आपको रखना है। पेशेंस रखने के लिए आपको बोला जा रहा है कि आपको, आप शायद कुछ किसी चीज़ में लगे हुए हो और आपको पेशेंस ऐसा लग रहा है कि जल्दी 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 कोई चीज़ मुझे मिल जाए। ठीक है तो यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे। कार्ड में पहले बता देती हूँ आपको। आ, ये स्ट्रेंथ स्ट्रेंथ का कार्ड आया था, द सन का कार्ड था। फर्स्ट पाइल आपके लिए क्या मैसेज आता है मैं बताऊंगी आपको। Eight of pentacles, seven of swords का था, ठीक है। सेल्फ वर्थ, यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर की तरफ कर लेते हैं ताकि आपको कार्ड्स इजीली नज़र आए, ठीक है। और सेल्फ वर्थ का था, इंजॉय का था, ओके। मैसेज मिल रहा है आप भाई इंजॉय करो, आ, कुछ काम कर रहे हो, ग्रिफ, ठीक है। Angel wisdom and angel of relation, angel of love, ठीक है। मैं जब अभी रीडिंग करूँगी तो आपको कार्ड भी शो कर दूँगी, आ, आप देख लेना फिर उसमें से, ठीक है। मैं अभी बताऊं आपको कि आपके लिए मैसेज यही आ रहे हैं, Hanuman baba आपको मैसेज यहाँ पर यही दे रहे हैं कि आप आ, मतलब किसी चीज़ में अटके हुए थे, आप मतलब ये सोच रहे थे कि आ, एक माइंड है ना आपका थोड़ा सा मतलब उसमें था, दुविधा में था, बहुत सारी चीज़ों को आप बढ़ तो रहे थे आगे, आपका मतलब आ, कहते हैं ना माइंड हमारा मतलब हम सोचते हैं कि हम बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, हम मेहनत कर रहे हैं, आ, तो फाइनली हम मतलब आ, बहुत सारी चीज़ों को हम पीछे छोड़ते जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन Hanuman baba आपको यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि कुछ चीज़ें आपकी पीछे भी हैं, उनकी तरफ भी आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर आप अपने आप को मजबूत करना चाहते हो, ठीक है, अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हो, ठीक है, तो यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि किसी की केयर करने की भी आपको ज़रूरत है, आपको आ, मतलब प्यार करने की ज़रूरत है। Hanuman baba ये बोल रहे हैं आपको। और मतलब जो आपकी आ, पीछे की चीज़ें छूट रही थी आपको उनको भी साथ में लेके चलना है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ों को आप मतलब Hanuman baba आपको सीधा सीधा यहाँ पर यही बोलने वाले हैं आपको कि क्योंकि कार्ड आपने स्ट्रेंथ का चूज़ किया है, ठीक है। आप जा रहे थे, आगे की तरफ बढ़ रहे हो, लेकिन आपकी खुश हो, लेकिन पीछे पीछे कुछ चीज़ें छूटी हुई हैं, तो आपको उनकी तरफ भी ध्यान देना है। आप बहुत मेहनत कर रहे हो अपने फाइनेंशियली को पैसों के लिए मनी वाइज फाइनेंस स्ट्रॉन्ग करने के लिए आप बहुत मेहनत कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर Hanuman baba आपको बोल रहे हैं कि आपको स्ट्रेंथ दी जा रही है, ठीक है। आपने अभी तक जितनी मेहनत करी है, आप खुश रहते हो, बहुत आ, प्यारे हो आप, बहुत मतलब एक सबसे प्यार करने वाले, सबसे अच्छे से रिलेशन रखने वाले। तो यहाँ पर बोला जा रहा है आपको कि अभी तक आपने जो चीज़ें पीछे छूटी हुई थी आपकी, आपको उनको भी साथ लेके चलना है और जैसी एनर्जी है आपकी वैसी ही एनर्जी आपको दूसरे के साथ भी रखनी है, ठीक है। Hanuman baba आपको यहाँ पर ये भी बोल रहे हैं कि आपको आ, मतलब एक जो भी आपकी चीज़ें हैं, ठीक है, उनको आ, आप मतलब बहुत आप लगे हुए थे किसी काम में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये बोला जा रहा है कि आपको अबंडेंस दी जा रही है, हैप्पीनेस दी जा रही है और फाइनली आप अपनी पावर को जान पा रहे हो, समझ पा रहे हो, ठीक है। यहाँ पर भी स्ट्रेंथ था, यहाँ पर भी स्ट्रेंथ का कार्ड आया है। आप अपनी पावर में आने वाले हो, ठीक है, क्योंकि कार्ड दस सन का भी निकला है। तो Hanuman baba सीधा सीधा, Hanuman baba कौन थे? सूर्य देवता के ही पुत्र थे ना, तो वो सीधा सीधा आपको ब्लेसिंग्स दे रहे हैं और आप एक अलग एनर्जी में जाने वाले हो। Hanuman baba आपको आपकी एक जो पावर थी ना, आप मुझे ऐसा लग रहा है आप लोगों की बहुत हेल्प करते हो, उनको मतलब बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम से निकालना जानते हो आप, जो औरों के लिए मुश्किल होता है, लेकिन आप वो काम इजीली कर लेते हो, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप अपनी जो पीछे की पावर भूल गए थे, आप अपनी पीछे की हैप्पीनेस भूल गए थे, आप जैसे खुश रहते थे, तो Hanuman baba आपको यही बोल रहे हैं कि उन सब चीज़ों से आपको पीछे नहीं छोड़नी है, आपको वापस अपनी पावर में आना है, अपनी स्ट्रेंथ में आपको आने की ज़रूरत है। आपको जैसे आप पहले खुश रहते थे, इंजॉय करते थे, रिलेशन में आप जैसे एक दूसरे से बात करते थे, ठीक है, आपको वापस उसी जोन में आपको जाने के लिए बोला जा रहा है, आपको ज्ञान दिया जा रहा है Hanuman baba की तरफ से, ताकि आप बहुत आ, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप स्पिरिचुअली भी बहुत ग्रो करने वाले हो, आपके अंदर स्ट्रेंथ बहुत है। तो Hanuman baba बोल रहे हैं कि कहीं ना कहीं वो सारी चीज़ें आप आ, किसी चीज़ में इतनी बुरी तरीके से लगे हुए थे, आप मेहनत कर रहे थे, वो उस चीज़ में है ना आप अपने आप को ही भूल गए थे। तो Hanuman baba की ब्लेसिंग्स आ रही है कि आपको वापस आपकी चीज़ें दी जा रही हैं ताकि आप अप, आपकी एक पोजीशन है, ठीक, उस पर आपको बिठाया जा रहा है। वो कहते हैं ना, एक बहुत सारा आपको लोगों से अप्रिसिएशन भी मिलने वाला है। लोगों से आप जो काम कर रहे हो ना, उस चीज़ में आपको लोगों से बहुत हेल्प भी मिलने वाली है, ठीक है, ताकि अपने उस काम को और आगे बढ़ा सको, आगे ले सको। आपको सन की एनर्जी में ले जाया जा रहा है, Hanuman baba बोल रहे हैं स्ट्रेंथ की तरफ ले जाया जा रहा है। आपके रिलेशनशिप में बहुत सारी ब्लेसिंग्स आ रही हैं, आपको ज्ञान दिया जा रहा है, आपको विजडम दी जा रही है, आपको स्ट्रेंथ दी जा रही है। एंजल ऑफ लव की तरफ से आपकी, आपकी लाइफ में लव भी आ रहा है, आपकी इमोशनल लाइफ में भी लव आ रहा है, ताकि आप मतलब सबसे इक्वली रह सको, ठीक है। आपका माइंड थोड़ा सा मतलब वो होता है ना, गेम खेल जाता था आपके साथ, तो वो सारी चीज़ें अब Hanuman baba वो सब चीज़ें निकाल रहे हैं ताकि जो पीछे चीज़ें छूट गई थी आपकी, वो आप अपनी पावर में आ सको, ठीक है। तो ये एक शॉर्ट सा मैसेज था Hanuman baba की तरफ से आपके लिए। और फाइनली आप उस चीज़ को जानो और समझो कि आ, क्या मैसेज आ रहा है हमारे लिए, ठीक है। आपको खुश रहना है ताकि आप आगे बढ़ो और अपनी पावर को जानो, अपनी स्ट्रेंथ को समझो और अबंडेंस को आप मैनिफेस्ट करो। जब आप अपनी मतलब पावर को जान जाओगे, समझ जाओगे, आपको फाइनली खुश रहना है, इंजॉय करना है अपनी लाइफ को। Hanuman baba बोल रहे हैं कि आपने बहुत मेहनत करी है, बहुत काम किया है, तो उसको आप अब इंजॉय करने का भी टाइम आ चुका है, ठीक है। आपको उसी पावर में ले जाया जा रहा है। तो पाइल वन ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हुई हो। Hanuman baba की तरफ से यही मैसेज थे आपके लिए। अगर रीडिंग रेजोनेट होती तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। Bye pile one. Hi pile two. तो जिसने भी आर्कएंजल माइकल का कार्ड चूज़ किया था, हम उसके मैसेज देखते हैं कि Hanuman baba आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं। पाइल टू आपके लिए बहुत अच्छे मैसेज निकले हैं, टोटल पॉजिटिव मैसेज निकले हैं आपके लिए, ठीक है। यहाँ पर आपके लिए मैसेज आया है कि आप सक्सेस की तरफ बढ़ रहे हो, ठीक है। अगर आपको यहाँ पर मैसेज आ रहा है आपके लिए कि अगर आपको और अपनी सक्सेस में ग्रोथ करनी है, आगे बढ़ना है, ठीक है, तो आपको अपनी जो सोल वाइज है, आपका इनर वाइज है, उसको सुनने की ज़रूरत है, ताकि आप इजीली और अच्छे से आपका जो आपने एक पाथ चूज़ किया है, एक रास्ता चूज़ किया है, कुछ एक बहुत सारी मतलब बहुत सारे लोगों के साथ आप काम कर रहे हो, आगे की तरफ बढ़ रहे हो। पाइल टू आप बहुत ज़्यादा पैशनेट हो अपने वर्क को लेके, अपने काम को लेके। फाइनली आपको मतलब है किसी भी चीज़ में सक्सेस मिली है और उस सक्सेस को आप इंजॉय भी कर रहे हो, लेकिन उसको और आगे बढ़ाना है और उसको आगे की तरफ लेके जाना है, ठीक है। आप तो यहाँ पर आपको और आपकी जो मुझे ऐसा लग रहा है आपकी थर्ड आई भी बहुत एक्टिव है यहाँ पर। आप जितना मतलब मेडिटेशन करेंगे, उतनी ही आप सक्सेस को मैनिफेस्ट करेंगे, सक्सेस की तरफ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मेडिटेशन करने की ज़रूरत है और अपनी आत्मा की आवाज़ को सुनने की ज़्यादा ज़रूरत है। जितना आप पीस में रहोगे, शांति में रहोगे, उतना आप आ, मतलब अपनी जीत को हासिल कर पाओगे, ठीक है, जो आपका आ, आपने एक डिसाइड कर रखा है। आप मतलब मैसेज यहाँ पर ये आ रहा है Hanuman baba के लिए कि आपने एक राइट कहते हैं ना रास्ते पर हो, बिल्कुल सही रास्ते पर जा रहे हो आप, जो कि एक स्पिरिचुअल रास्ता है। बहुत आप भगवान से कनेक्ट हो, पाइल टू आप एंजल से बहुत ज़्यादा कनेक्ट हो। आप किसी पास्ट में बहुत ऐसी एनर्जी में फंसे हुए थे जहाँ से निकलना बहुत मुश्किल था, लेकिन आप अपनी मतलब एक कहते हैं ना, आपका एंजल्स, आपके भगवान, आपके Hanuman baba ने आपको हाथ पकड़ के वहाँ से निकाला है, ठीक है। और हाथ पकड़ के निकालने के बाद वापस वो चाहते हैं कि वापस उस दलदल में ना फंसो आप, ठीक है। आपको अपना एक उन्होंने एक रास्ता बनाया है, बहुत साफ सुथरा आपका रास्ता है, उस पर चलने के लिए आपको बोला जा रहा है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा प्योर सोल हो। Hanuman baba आपको बोल रहे हैं आपको कुछ क्रिएट करना है, आपके आप मतलब Hanuman baba का मैसेज है कि आपको कुछ नया करना है, आपका अपना एक वजूद बनाना है, ठीक है। उनकी तरफ से मतलब आपको एक, आप ऐसा सोचते हो कि आप अकेले हो, अ, कहीं ना कहीं मुझे थोड़ा सा आपके अंदर डर लग रहा है, तो वो कह रहे हैं, एंजल कह रहे हैं, आर्कएंजल माइकल Hanuman baba आपको मैसेज यही दे रहे हैं कि डरना नहीं है बिल्कुल। जैसे जैसे आप आगे बढ़ोगे वैसे वैसे आपका जो अभी अंधेरा दिख-, दिखाई दे रहा है ना, वो सब छटता जाएगा और एक प्रकाश आपको दिखाई देगा। आपको सिर्फ बढ़ना है, बढ़ना है, ठीक है। आपको, आप बहुत मतलब इंट्यूशन आपका बहुत काम करता है यहाँ पर, लेकिन आप थोड़ा सा, आप थोड़ा सा इनबैलेंस हो जाते हो। तो यहाँ पर बोला जा रहा है आपके Hanuman baba और एंजल्स आपको बोल रहे हैं कि आपको बैलेंस बनाने की ज़्यादा ज़रूरत है, ताकि आप अपने प्रभु से, Hanuman baba से और एंजल से वही कनेक्शन बना सको आगे भी, ठीक है। यहाँ पर मैसेज आपके लिए ये भी आ रहा है कि आपको ग्रेटिट्यूड पे करना है, ठीक है। ग्रेटिट्यूड जितना पे करोगे लोगों का, आ, मतलब ये लगा लो कि, आ, जितना आप अपने ईश्वर का, अपने बड़े बुजुर्गों का घर में, और चाहे छोटा बच्चा हो चाहे कुछ भी, थोड़ा सा भी आपको कहीं से भी हैप्पीनेस मिलती है ना, तो उसमें भी आपको ग्रेटिट्यूड पे करने की ज़रूरत है, ठीक है। यहाँ पर आपका हार्ट चक्रा भी हील किया जा रहा है। जिस, जितना आप ग्रेटिट्यूड पे करोगे उतनी अबंडेंस को आप अपने नज़दीक लेके आओगे, उतनी अबंडेंस, उतनी सक्सेस, उतना मतलब कहते हैं ना हर चीज़ में आ, आपको जीत जीत, सुख समृद्धि, मान सम्मान सब कुछ आपको मिलेगा, लेकिन आपको ग्रेटिट्यूड पे करना है। एक मैसेज आपका यहाँ पर आ रहा है। थर्ड फोर्थ मैसेज आपके लिए आ रहा है कि आपका री, रीयूनियन होने वाला है, आप किसी से मिलने वाले हो, आपका एक नया जन्म हो चुका है, ठीक है। और आपको पीछे जो कुछ हुआ है आपके, जिन लोगों ने, मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत आपको आ, मतलब मेंटली टॉर्चर किया गया था या डिस्टर्ब किया गया था पास्ट में, आ, जो कि आप मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि भुला भी चुके हो, आगे भी बढ़े हो, आप सक्सेस के रास्ते पे, सही रास्ते पर एंजल्स आपके साथ है, तो जो कुछ भी हुआ था आ, तो उनको माफ़ करने के लिए आपको मैसेज मिल रहा है, उन्हें माफ़ करना है। एंजल्स आपके Hanuman baba आपको मैसेज यही दे रहे हैं, क्योंकि आप स्पिरिचुअल जर्नी में हो, आप एक प्योर सोल हो, आपको कोई हक नहीं बनता कि आप अपने माइंड में या दिल में किसी के लिए द्वेष रखो, किसी के लिए गंदी चीज़ें रखो, ठीक है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपको अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है, अपने, अपनी एनर्जी को अपने ऊपर लगाने की ज़रूरत है, कहीं और नहीं लगाना है आपको अपनी एनर्जी में। जितने आप अपने चक्राओं पे काम करोगे उतनी आपकी पॉजिटिविटी अट्रैक्ट करोगे, उतने पॉजिटिव बनोगे, उतना आपका ओरा और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव ओरा बनने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए यही मैसेज आ रहा है Hanuman baba की तरफ से, आप सक्सेस के, सक्सेस की तरफ जा रहे हो, अबंडेंस मिल रही है आपको, ग्रेटिट्यूड पे करना है, रिन्यूअल हो रहा है आपका, ठीक है, एक नया जन्म हो रहा है आपका, आपको इनर वॉइस सुनने की ज़रूरत है। एंजल्स आपके साथ हैं, आपको बैलेंस किया जा रहा है और किसी को माफ़ करने की ज़रूरत है यहाँ पर, क्योंकि आर्कएंजल माइकल का आपने कार्ड चूज़ किया था, आर्कएंजल माइकल भी आपको यही ये बोल रहे हैं कि आप सेफ हो, ठीक है, एंजल्स आपके बिल्कुल नज़दीक हैं, टोटल जो भी प्रॉब्लम है, कुछ भी है, उनको सरेंडर करना है। अगर आप उन जो भी आ, कुछ चीज़ें ऐसी होती जो हम स, मतलब हैंडल नहीं कर पाते हैं, हमारी एनर्जी थोड़ी सी एनर्जी इनबैलेंस हो जाती है आपकी, तो वहाँ पर आप एंजल से प्रेयर करो, Hanuman baba से प्रेयर करो, जिसको भी आप मानते हो उससे प्रेयर करो। स्पेशली आर्कएंजल माइकल को आप बुलाओगे, उनसे प्रेयर करोगे तो वो चुटकियों में आपको वो निकालेंगे वहाँ से, ठीक है, क्योंकि वो हर वक्त आपके साथ में रहते हैं। देखना आप एक पॉजिटिविटी फील करोगे आप, वो आपकी लाइफ का एक मिरेकल होगा उस क्षण भर के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आर्कएंजल माइकल की भी ऊर्जा को मैं फील कर पा रही हूँ, क्योंकि इतने पॉजिटिव कार्ड्स टोटल मैसेज ही निकले हैं आपके लिए, ठीक है। पाइल टू, तो ये थी पाइल टू आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हुई हो। अगर रेजोनेट हुई हो तो प्लीज़ मुझे लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you, thank you so much pile two.
हाल pile थ्री तो जिसने भी ऑडिन का कार्ड चूज़ किया था फिजिक्स इनसाइट का, ठीक है, ये वाला, तो उसकी रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं कि Hanuman baba आपको क्या मैसेज दे रहे हैं। pile थ्री आपके लिए मैसेज निकल के यही आया है कि आपकी बहुत सारी विश थी, बहुत सारी इच्छाएँ थी, लेकिन आप उस चीज़ में कंफ्यूज थे कि मैं फाइनली पहले आ, किस चीज़ पर मुझे अपनी कौन सी विश को मुझे पहले पूरा करना है, भगवान से मैं कौन सी विश है जो पहले मांगूं, क्योंकि आपकी बहुत सारी विषय है ना आ, आ, ऐसी हो रखी थी कि ये भी ज़रूरी है, ये भी ज़रूरी है, मुझे सब चीज़ चाहिए एक साथ, मुझे सब चीज़ें मिल जाए तो कितना अच्छा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर वो जब आप दुविधा में फंसे हुए थे ना, तो वो आपकी एक नेगेटिविटी बन गई थी, ठीक है। क्योंकि जब हमारा माइंड किसी चीज़ में फंसा रहता है, हम डिसीजन नहीं ले पाते हैं, तो वो वो कंटिन्यूसली चलता ही रहता है, चलता ही रहता है। तो वहाँ पर आपको मैसेज आ रहा है आपके लिए कि आपको इस चीज़ पे कंट्रोल करने की ज़रूरत है, ठीक है, बैलेंस बनाने की ज़रूरत है आपको। और जो भी आपकी विश थी, आपने जो भी मतलब भगवान से प्रेयर की थी, प्रार्थना की थी, मेडिटेशन भी कर रहे थे आप, और किसी मतलब एक वो आपकी खुद की कुछ चीज़ें ऐसी थी जो ने, आपको नेगेटिव कर रही थी, ठीक है, आपको आपकी सक्सेस से रोक रही थी। तो यहाँ पर आपके लिए मैसेज निकल के आ रहा है कि आपको, आपको है ना, आपकी थर्ड आई बहुत एक्टिव है, ठीक है। अगर आप अपनी विश को पूरा करना चाहते हो, मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी चीज़ें आपको एक साथ आ, लेना है। तो यहाँ पर Hanuman baba आपको मैसेज दे रहे हैं कि सब कुछ आपके हाथ में दिया जा रहा है, आपकी थर्ड आई ओपन है, तो उस पर ट्रस्ट करना है आपको, ठीक है। आप, आपको इंट्यूशन आते होंगे, आप अपनी आ, अंदर की बातें, जैसे वो एकदम सडनली इंट्यूशन किसको बोलते हैं, सडनली कोई बात एकदम क्लिक कर जाना कि हाँ यार ये तो अचानक से कैसे मेरे मन में आया, ये क्या हुआ था, तो वो हमारी आत्मा की वॉइस होती है, हमारी आत्मा की आवाज़ होती है, उसको आपको सुनने की ज़रूरत है जो आपको सक्सेस की तरफ लेके जाएगी, ठीक है। टोटल यहाँ पर यही निकल के आ रहा है कि आप अगर अपनी इच्छाओं को पूरा करना चाहते हो, दुविधा से निकलना चाहते हो, तो आप अपनी बैलेंस करना है अपने आप को। Hanuman baba बोले कि बैलेंस की एनर्जी में भी आपको लाया जा रहा है, लेकिन आपको अपनी, अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है, मेडिटेशन आपको करने की ज़रूरत है, ताकि फाइनली आप एक चीज़ पे फोकस कर सको, ठीक है। आपको ट्रस्ट करना होगा, विश्वास करना होगा। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको मैसेज यहाँ पर ये भी निकल के आ रहा है कि आप विश्वास नहीं कर पा रहे हो, या तो इंट्यूशन आता है या तो आप समझ नहीं पाते हो, या फिर उन पे विश्वास नहीं करते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फेथ रखना है, विश्वास रखना है, ठीक है। और एक वो कहते हैं ना, मैसेज ये भी निकल के आ रहा है आपके लिए पाइल थ्री के आपको आपने अभी तक होप बना के रखी थी, ठीक है, कि मैं इस चीज़, क्या मेरी विश होगी, ज़रूर होगी पूरी। जो आपकी एक होप था ना, वो आपको फाइनली बहुत सक्सेस की तरफ लेके जा रहा है। और Hanuman baba का मैसेज यही आ रहा है कि पूरे आप आ, उनकी प्रोटेक्शन में हो, ठीक है। आपको अपने काम में आगे बढ़ना है और आगे की तरफ बढ़ के बढ़ना है ताकि आप अपनी इच्छाओं को पूरा कर सको। Hanuman baba बोल रहे हैं कि वो बिल्कुल आपके साथ में हैं, लेकिन एक्शन आपको ही लेना है। आप अपनी थॉट्स पे कंट्रोल करना है ताकि आप अपनी जो भी इच्छा है उनकी पूर्ति कर सको। आपको मतलब ऐसा कह रहे हैं कि दुविधा से निकलो, कोई एक चीज़ को चूज़ करो। आपका आपको है ना, आपकी लाइफ में कोई ऐसा इंसान भी आ रहा है जो आपको अभी बहुत ज़्यादा गाइड कर रहा है या करने वाला है, वो आपके आपकी मतलब वो कहते हैं ना, Hanuman baba की ब्लेसिंग्स से ही आ रहा है वो आपकी लाइफ में, ठीक है। आप अभी उससे शायद फ़ोन पे भी बातें करते होगे, बहुत ज़्यादा कनेक्ट फील करते होगे उस पर्सन से, ठीक है। तो जो आपने ये होप बना के रखी है वो बना के रखनी है डेफिनेटली। मैसेज यही आ रहा है कि जो भी विश थी आपकी वो सभी विश पूरी होने वाली है आपकी, लेकिन आपको कंटिन्यूसली काम करना है, ठीक है। आप उनके पूरे प्रोटेक्शन में हो। तो ये था आपका, क्योंकि यहाँ पर आपको सीधा सीधा सब कुछ यही बोला जा रहा है, आपको अपनी इंट्यूशन को फॉलो करना है, उस पर विश्वास करना है, ट्रस्ट करना है, ताकि वो जो होप बना के रखी है उसे बनाकर रखना है, बैलेंस करना है, ठीक है। तो ये थी पाइल थ्री आपकी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट हुई होगी। रेजोनेट तो प्लीज़ मुझे लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। Bye pile three. Hi pile four. तो जिसने भी हॉर्स कॉस्मिक का कार्ड चूज़ किया था उसकी रीडिंग हम स्टार्ट करते हैं कि Hanuman baba आपको क्या मैसेज दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर मैसेज आपके लिए यही आ रहा है कि आप एक बहुत पावरफुल सोल हो, जैसा आप सोचोगे वैसा ब्रह्मांड में वो फैल जाएगा और एक वो मैग्नेट की तरह काम करता है। अगर आप अच्छा सोचोगे, पॉजिटिव सोचोगे तो वो आपकी लाइफ में मिरेकल होंगे, अगर आप नेगेटिव सोचोगे तो वो रिटर्न होकर आपको वैसा ही मिलना है। ये एक Hanuman baba का मैसेज यहाँ पर आ रहा है क्योंकि आपके थॉट्स बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, ठीक है। और मैसेज आपके लिए यहाँ पर यही आ रहा है कि बहुत ज़्यादा मतलब Hanuman baba आपकी तरफ बहुत ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। आपकी एनर्जी पहले रुकी हुई थी, आ, किसी किसी रीज़न से आप चीज़ों को मैनिफेस्ट नहीं कर पा रहे, आप बहुत तगड़े मैनिफेस्टर हो pile फोर, ठीक है। तो आप अपनी पावर में आओ और अपनी जो भी चीज़ें हैं जो यूनिवर्स और Hanuman baba आपको दे रहे हैं उनको लो, क्योंकि कार्ड री रिकवरिंग का आया है। जो भी आपकी प्रॉब्लम थी, जो भी आप मैनिफेस्ट कर रहे थे वो कर नहीं पा रहे थे, तो आप समझे हो अब बहुत सारी चीज़ों की आपकी रिकवरिंग होने वाली है, क्योंकि आपकी तरफ है ना बहुत सारी ब्लेसिंग्स आ रही है, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ आ रही है। आप बहुत कुछ करना चाहते हो अपनी लाइफ में, बहुत क्रिएटिव पर्सन हो, बहुत पैशनेट पर्सन हो, ठीक है। तो उसको अब ये सब एनर्जी देख के मैंने बोला ना अभी आप बहुत ज़्यादा पावरफुल सोल हो, जैसा यूनिवर्स में आप भेजोगे वैसा आपको रिटर्न में मिलेगा। आप ऐसे हो इसलिए यूनिवर्स की तरफ से आपको कहते हैं ना चाबी दे दी अब ताला खोलो, ठीक है। तो वो चीज़ें हो रही हैं आपके साथ। Hanuman baba का मैसेज है, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव पर्सन हो। क्रिएटिव पर्सन के साथ साथ मैसेज ये भी आ रहा है आपके लिए, आप फेमिनाइन एनर्जी हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्यारे हो, लविंग केयरिंग पर्सन हो, अपनी चीज़ों को अपनी चीज़ों को तो संभाल के रखते हो, दूसरों की भी उसी नज़रिए से देखते हो आप जैसी आ, अपनी चीज़ों को देखते हो, ठीक है। मुझे यहाँ पर स्पेशली आपके आ, बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा ब्लेसिंग्स यहाँ पर आती हुई नज़र आ रही हैं, ठीक है। आपके अंदर है ना वो कहते हैं ना दया आ, की भावना बहुत ज़्यादा है और आप इतने क्रिएटिव पर्सन हो कि आप कुछ भी कर सकते हो। आपके हाथों में बहुत ज़्यादा वो कहते हैं ना ऊर्जा है, बहुत पॉजिटिव ऊर्जा है आपके हाथों में, ठीक है। तो उस वहाँ से है ना आप आ, कुछ क्रिएट करने वाले हो। मैसेज यही आ रहा है Hanuman baba का कि आपकी तरफ बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी आ रही है, उसको लेना है और कुछ क्रिएट करने के लिए आपको बोला जा रहा है, ठीक है। आपके हाथों में कुछ ऐसी एनर्जी दी जा रही है जिससे आप क्रिएट कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैसेज आपके लिए ये ही आ रहा है और मैसेज ये भी है कि आपको बिल्कुल किसी चीज़ से पीछे नहीं हटना है, पेशेंस बना के रखना है आपको, हर चीज़ की पॉसिबिलिटी है, आपको पीछे बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उस चीज़ में आपको सक्सेस मिलने वाली है। कार्ड सक्सेस का आया है pile फोर आपके लिए, ठीक है। आपको कहते हैं ना फाइनली जब कोई चीज़ आपके आप सक्सेस हो जाते हो उस लाइफ में, तो देखो ये बंदा कैसे इंजॉय कर रहा है, ठीक है। I hope आपको नज़र आ रहा होगा, ये देखो खुश हो रहा है कि फाइनली मैं जीत गया, मैं आ, मैंने जो करना था, मुझे जो लेना था वो मैंने किया, ठीक है। वो उसको आपको स्ट्रेंथ दी जा रही है, स्ट्रेंथ इस चीज़ के लिए दी जा रही है कि आप रुको नहीं, आगे बढ़ते रहो। आप अपनी जो आपको अपॉर्चुनिटी दी जा रही है ब्रह्मांड से, यूनिवर्स से, बहुत सारी चीज़ें आपकी तरफ आ रही हैं, तो आपको ग्राउंडेड रहने की ज़रूरत है, आपको बिल्कुल पीस में, शांति में रहने की ज़रूरत है, ताकि आप आपकी क्रिएटिविटी को बाहर निकाल सको, ठीक है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, सब कुछ पॉसिबल है और आपको उसमें सक्सेस मिलने वाली है, ठीक है। लेकिन हाँ, स्लो स्लो होएगी, लेकिन आपको अबंडेंस और आपकी तरफ यूनिवर्स एक अपॉर्चुनिटी, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपकी तरफ भेज रहा है, जिससे आप अपनी क्रिएटिविटी, आपकी बहुत सारी चीज़ों को आप बाहर निकाल सको। लेकिन पेशेंस भी रखना रखना एकदम फटाफट फटाफट कोई चीज़ें नहीं हो जाती हैं, ठीक है। पाइल फोर्थ, बहुत पॉजिटिव पाइल फोर, और क्योंकि आप बहुत ज़्यादा मतलब घर की एक लेडी हो आप बिल्कुल, और हीलर भी हो सकती हो आप। मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पर कोई डॉक्टर या बहुत ज़्यादा ऐसी लेडी है जो बिल्कुल ऑलरेडी अपनी एक पोजीशन उसने ले रखी है और उसको संभालना जानती है कि कैसे मुझे इस पर बैठे रहना है, ठीक है, मैं अपनी चीज़ों को कैसे संभालना है ये आप बखूबी जानते हो और उस चीज़ पे वर्क भी कर रहे हो, और एंजल्स आपके साथ है, Hanuman baba आपके साथ है। तो ये मैसेज निकले थे Hanuman baba की तरफ से आपके लिए। आई होप आपसे रीडिंग रेजोनेट हुई और रीडिंग रेजोनेट तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना। Bye pile four. <laughs> Thank you, thank you so much.